आपका स्वागत है आज हम देखेंगे wrap क्या होता है? Wrap कमाड किस तरह इस्तेमाल होता है? किसी भी body और किसी भी face के लिए ये body हमने अपने last lecture में create की थी हम एक wrap का इस्तेमाल करने के लिए पहले हम एक छोटी सी geometry बनाते हैं surface select कीजिये sketch स्ट्रेट स्लोट कीजिए और एक स्लोट बनाईए अब एक्सिट जाईए अब हमने यह एक जोमेटरी बनाई है बोडी के उपर अब हम इसे रैप करेंगे इसे एक्स्टूड करेंगे यहां तीन औप्शन हैं एमबोस, डीबोस, स्क्राइब हमें पहले एमबोस देखते हैं क्या है एमबोस सेलेक्ट करने के बाद हमको फेस सेलेक्ट करना होगा जिस फेस पे आप यह बोडी रैप करना चाहते हैं कि हम अर्फेस पे हमको यह इसकेच करना है तो हम ने सटलेक किया थीकनेस जो आपको रखनी है वह रखिए सेलेक किजिए यहां स्ञोर्स में अल्री आपके स्केच सेलेक्ट हो अगर नहीं हुआ है तो आपको सेलेक्ट करना होगा यह देखिए यह एक external part wrap हो गया आपकी body पे आप इसी तरह किसी भी part में किसी भी plane पे wrap कर सकते हैं edit कीजिए deboss deboss में यह inside wrap होगा select कीजिए यह देखिए यह inside की तरफ cut हो जाती है body आपकी यह deboss है edit कीजिए feature इसके बाद तीसरा है scribe, scribe में न यह add होता है न माइनस होता है बस एक mark होता है उस plane पे एक plane होता है बस एक 2D plane होता है और कुछ नहीं यह देखिए, यह separate 2D planes है इसे कहते हैं wrap wrap मतलब कोई भी extra part आप किसी भी body पे add कर सकते है deduct कर सकते है या तो 2D plane में आप इसे add कर सकते हैं उमीद करते हैं यह video आपका पसंद आया होगा दन्नेवाद दन्नेवाद झाल